यह संगीत में ना सूरू से आखिर तक वो अगर किसी को बहुत अच्छा गुरू मिला है तो गुरू ही गुरू होता है मतलब यह सारे बात चीज जो है आप लोग शार करें ना करें जो मेरे पिता जी गुरू जी जोनों मुझे सब बदला के गए हुए बेटा फूरा सा जब नाम होता है थूड़ा लोग पहचान होता है तो ये यह होता है ऐसे बात करना चाहत। मतलब बात ऐसे करना, उनके सामने ऐसा करना, मतलब ये सारे जो है शूरू होता है, इंस्प्रेशन जो है और तालिम जो है, सभी गुरू से पुरू होता है। मैंने बच्पन से अपने पिताजी को, अपने गुरू जी को ये इंटर्व्व्यू देते हुए, प्रोगाम देते हुए, खाते हुए, पीते हुए, तोते, बढ़ते, हमने इतना देखा, इतना उन लोगों को मैंने, नस्दीक से मैंने देखा. और वो भी हमें इतना प्यार करते तो इसलिए जो है तो होता गया तालीम और दोनों जो है देखिए होता गया आप लोग सब जानते हैं देखिए कि बाहर से जो हम लोग देखते हैं जो हम लोग सुनते हैं वो उसको सिख्षा कहते हैं कि सिख्षा देते हैं गुरु से शिक्षा लेते हैं मैं अंदर जाने के बाद उसको सोच की और उसके ऊपर वार्काउल करते धीरे धीरे अंदर से गैन प्रक्त होता है कि तो अब मैं जो बोल रहा हूं ये मैं गैन के अधर पर गुल जो गैन कि गुरुजी लोगों ने दिया था कि शिक्षा पर तौर कि वही शिक्षा जो अभी गैन बनके उभर आया है कि अनन्त पक्तिया क्योंकि जितना आप सबसे मज़े की बात यह संगीत में जितना आप जानते जाएंगे जितना आप आगे जाएंगे उतना आप पीछे भी जाएंगे समझे मतब जितना आगे अम जा रहे हैं उतना लग रहा है कि कुछ नहीं बालू यह तो और करना है यह तो हमने तो इसको कराई नहीं इसको करते तो इसके साथ जो वो एक कनेक्शन होता है मतबद सब्जिक्ट वो जैसे तिहाई एक सब्जिक्ट तो मैंने समझ ली यह दो अच्छा तहाई बजाय दिमाग में है लेकिन उसके पीछे जो उसका कारण है तेहाई मत्तब जो उसका तो यह कभी हमने देखा ही नहीं आप तो कल सी इसको देखना है इस तरह तो बड़ा अच्छा यह तो यह जो है संगीत पर एक चीज है कि कभी आप बोल नहीं सकते कि यहां यहां मेरा अंत हो सिक्षा जो है वह सरजगाते दय्すby की संगीत देखिए बीद्य है तो यह वा चलता है कि वह कभी खतम नहीं हो दो कभी खतम नहीं होता है एक स्कूलों कॉलेजर में होने से एक सकूल्हूथ होने से स्कूरण मिल अब वो नहीं करता है वो अलग बाद लेकिन विद्धा चलू है चाहे कोई mathematics हो philosophy हो वो तो अंत नहीं है कितने किताबे लिखा गया है कितना कुछ अभी पड़ा हुआ है अभी चल भी रहा है इसका कोई खोज मिला नहीं है तो यह विद्ध्या यह तो रुखने वाला नहीं और संगीत का विद्ध्या यूकि भगवान से बना हुआ नाद ब्रह्म जो है भवान का बनाए हुआ सब्द है और दुनिया में जितने भी सब्द आप देख रहे हैं इसी सब्दों का निचोड संगीत है और सबसे सबसे अच्छा संगीत क्या सब निचोड के बास समझ में यह आया है उनियों को कि कि सबसे अच्छा संगीत जो है वह साइलें स्टब्धता जब संगीत में मूखर होते हुते जब किसी का जो जाके अंतीन जगा में पहुंसता है और तबो सिद्धिलाब करता है तो शांत हो जाता है वो चूप हो जाता है और यही मूजिक है क्योंकि जब बोस्तब्ध हो जाता है उसके अंदर में असली मूजिक चालू होने लगता है तब जाके वो ट्रांस में चला गया मूजिक जहां कि मूजिक चल रहा है आसल म्यूजीक तो हावा में चलती है, यह हम लोग जो imagination हम लोगों का होता है, हम लोगों का जो भी improvisation होता है, कहां से आता है, हावा से आती है, हर बकत यह चल रहा है, हम लोगों को गूरूओं ने सिकला दिया है कि हवा की बात्चीत जो है, उसको कैसे पकड़ना है, उसको कैसे सोचना है, अनुभवता इतना बढ़ा लो कि हवा से बात्चीत कर सको, हवा की बात्चीत समझ सको, यह तंब जाके मिना मल्लार का हराम मिलेगा गिस जो जिसने хочу क्यार कि कि गया तांसेंग client के इंदर में कि अंदर में없이 अंदर में ईए ब्रसाइओ का पानी पानी परसा का पूरा रीचू जो है उनके सरीर में बहने लगा तब जाके वो राग उनके दिल से निकला है कि यह जो किताबों में लिखा हुआ होता है कि तांसेंजी गाते थे तो आग लगता था पानी परस्ता था पानी परस्ता आएं जो सुनने वाले उनके वह मन में वो थे सब सुन्ने वाले उनके भी मन में उसना परस्ते आण सैंट ने उनको अ गात आक बरसात में बैटा हूं पानी हो रहा है फारिस हो रहा है दुआ और तो संगीत में अनुभवता सबसे बड़ा चीज अगर आप अनुभव नहीं कर सकते तो आप अलाकार भी नहीं बन सकते किसी भी तरह आर्टिस नहीं बन सकते यह जो कैलेंडर आपने बनाया है हर साथ यह तो आपको पहले अनुभवता से आपको छिंता आया है फिर ग्याव से अपने इसको सजाना शुब की विया MA कैई से कैसे कैसे इसने करा जाये कैसे कि दहाचे में ढाला या यह सारा प्लेंग जो है अनुभावता गैन और स्विक्षा तीनों मिलके तम जाके एक कैलंडर आपने बनाया है यह कोई आम ऐसा कैलंडर नहीं है जो आपने बनाया है यह किसी लड़की का या किसी अनिमेल का आपने फोटो दे दिया है और डेट लगा दिया प्यूंग हो गया है इस साल का जो कैलंडर आपने बनाया है जो रागों के उपर तो आपको रागों से प्यार है आपने राग लेके सोचा है अपने कैलंडर सब्जेक्ट लेके सोचा है सब कुछ मिला जोला के सब मिल के जगा एक जगा जाके खड़ा हुआ तब जाके यह कैलंडर निकला और इसके पीछे वही आपका ग्यान आपका शिक्षा आपका अलूहवता यह आपको इस जगा पर लाए हैं और इस काम करने के लिए आपको कि शारा शक्ति शारा भुत्ति शारा तकुर दिया है कि बस्ता है इस आपका सवाल का एक सिथी सी जवाब क्या है कि कि गाना बजाना जो आप बोल रहे हैं कि कलाका कौन है कलाका कलाकार होना इतना असाम बात नहीं है हम लोग मैं समझता हूं कि हम अभी भी कोशिश करते हैं कलाकार होने के लिए हमने कलाकार उसको बोलते हैं जो कलाकार के साथ मिलके कुछ कला बनाते है तो वो कलाकार है कलाकार हमारे गुरू थे पंडित केशन महराजी पद्वभी भुशन वो थे बिर्ज्य महराजी कलाकार थे जो एक आलग दिशाज दिखा के चले गए आज लोग पंडित केशन महराजी जैसे बात चीत करना चाहते हैं कुर्ता पहनना चाहते हैं तबला बजाना चाहते हैं विर्ज्य महराजी के तरह तांसाल लोग खड़ा होना चाहते हैं वैसे बात चीत करना चाहते हैं वैसे नाचना चाहते हैं वैसे सब कुछ उसे खाना वैसे पीना वैसे जिन्दिगी चाहते हैं इसको कहते कलाकार हम लोग अभी कलाकार हुए नहीं कला को जो अपनी कला को प्रतिश्चित कर सकता है वो कला कर तो हम कहां कलाकार सारा भारत में हमारा तो हमला थोड़ी बज़ा है इस वेज़े से मैं बोल रहा हूं कि असल बात तो यह है कि इमन चाहे दस प्रकार तुम गाओ और चाहे एक प्रकार तुम गाओ तुम्हारी बात चीत रहनसान और देखने से जब पता चला जाएगा चल जाएगा कि यह कलाकार है किसी को बोलने की वो नहीं होगा जरुरत नहीं होगा भाई यह कलाकार है देखने से कलाकार देखने से पता चलता है कि यह कलाकार उसकी कलाकार की हर अदा हर अदाय में कलाकारी दिखता है वो एक स्टेज में बैटके रुमाल से मूँ भी पुस्ता है तो वो भी कलाकार लो तो इसको कहते है आर्टिस्टी इतनों कहते है कलागारी तो खाली इमन गाले से पतान मारने से खुछ नहीं होने वाद यह संस्कार है यह हमारे जो पिता से जो गुरू से जो संस्कार हम लोगों को मिला है तो उसी में यह सारा आजाता है मतलब किसी को अभी जैसे हमारे जो बड़े हो जाते कहा है दわか्तब बड़े मतलब कि छुछ अठरा भी शाल के बाद जो है बोलना नहीं पड़ता है वो अपने आपी किसी को चाचा किसी को चाची बोल लेते, वो कैसे होता है कि उसको बच्पने से सिखाया जाता है कि बड़ों को इस तरह सन्मान दिया जाता है, उनके पीछे कुछ चाचा, चाची, मासी में सो कुछ बोलना पड़ता है तो उनका उमर की हिसाब से उनका जो है और समपर्ख के इसाब से उनका सम्मान बनता है तो यह हमारे संसकार है यह संसकार जो है यह हमआरे गुरू ने मेरे पिताजी ने माताजी ने हमको बशंत से देख दिया है सब यह भारती संसकार इंग्रेज लोग अपने बाप को भी नाम से प Smrit लेकिन जुर्णत पर हमने अपने बाप का अपने गुरु का नाम लेते हैं मां का नाम लेते तो कान पकड़ इसका अर्थ यह है कि उनका नाम बड़ों का नाम ऐसे नहीं या यह यह संसकार तो जो आपने सवाल किया है उसका कारण खाली एकमात्र यह है कि हम भारतिय संसकार ले करके बढ़े हुए और भारत के संसकार को आगे बढ़ना चाहते हैं और यह सब अपना हमारा वो संसकारी रूप है के किक यूपयर्व कोई कोई किसी किसी फैमिली में देखिए गापिता जो है पिता जांड आज ईह हैं ऊपर स्टीरे से बात करते हैं वह उनका है लेकिन है वह आपने तो हमारे जो है गुरुजी जो है उनका क्यरेक्टर जो था उस्टॉण था तो वो उनकी वाइस से वो स्ट्रॉंगनेस पता चल तो वो मिठा बात भी करते थे तो उसी प्रस्वाइडी के साथ अरे कुमार ऐसा है कल चलोगे न लेकिन दूसरे पिता हो या गुरु हो शायद वो कहते थे इसी लेंगेश के कुमार कल थोड़ा जाना है हमारे साथ बात ए इस इसको समझना चाहिए कि इस तरह जो बात करता है इसके मतलब कि आपको वह बहुत ज्यादा अपना समझते है या श्रिवंद्र कल चलोगे न हमारे साथ वो उनी को बोल रहे है न जिनके ओपर अधिकार है तो इसमें वह अधिकार भी लिख जाता है तो हम लोगों को क्य सबसे इंपर्टन बात है जो आभी हो रहा है क्या है कि कलाकार बनने कि अधिकार है कि अधिकार है तो इसी तरह तो सिख्षा हुआ करने के लिए लिए नाम करने के लिए गाना बजाना रशक लिए उभाजी करना कैनी है करें यह काम इसे अ यह काम बहुत मुझ्ब है और संगीत 16 कला के एकदम आखरी कला में में आता है हा तो संगीत बहुत मुझकिल चीज्जे इस लिएühren कार बनने के लिए धिरज रखो कि तालीम दिया करो उसको चिंता में रखो किये जाओ पीछे मुण के मत देखो जादा आगे भी मत देखो जादा आगे दिख जाएगा तो अभी तुम जहां हो वो बहुत दूर दिखेगा तो दिमाग का एक बैलेंस पना के रखो जहां तुम हो उस जगा को अगर नहीं समझा उस जगा का अगर तुमने महत्त नहीं दिया इसलिए देखिए एक एक बात्षी जो है बड़ों का गुणियों का गुणी दिशियों का उसका कई अर्थ निकलता है जैसे गीता में में विराज करता हूं मेरे पास नाभविष्व है और ना अकीत है यह कहने के मतलब यह है कि जहां तुम अभी हो उसको पहचानो उस जगा का महत्त तुम समझो कि तुम कहां हो क्या हो कैसे हो फिर आगे का तुमको पता चल जाएगा कि तुमको क्या करना है लेकिन तुम तुमको कुछ नहीं मिलने हो कुछ नहीं मिलने हो कि बर्तमान को पकड़ो अभी का देखो अभी का सोचो और अभी तुमारे जो करना है वो काम का वो चाहे खाना पिना हो चाहे ठीक समय पर सोना हो चाहे गुरु सेवा हो सारे बात्चीज जो है अभी का समय जो तुमको करना है वो अभी करो वो कल के नियमत चोड़ो और कल की बात जो है वो कल करना अचिनता आभी मत करो साल रताले